Jai Hind दोस्तों, मैं आपका भाई MOHNISH ibn AZAM आप सबका खैर मकदम करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक स्क्रैप डीलर को अपनी आंखें चौकन्नी रखनी चाहिए, क्या पता कौन सा स्क्रैप कहां से अवेलेबल हो जाए। तो जब भी आप कोई कंपनी में विजिट करें, अपनी इंद्रियों को सक्रिय करें ताकि आप हर चीज़ को ऑब्जर्व कर सकें। अभी आपके पीछे ये नारियल का पेड़ दिख रहा है, ये नारियल का पेड़ भी एक पोटेंशियल स्क्रैप हो सकता है, क्योंकि जो वेट, जो फ्रेश कोकोनट होते हैं, टेंडर कोकोनट होते हैं, वो भी निकलते हैं, उसे भी बेचा जाता है। आपको यहाँ चीकू के पेड़ दिख रहे हैं, ये चीकू भी बेचे जाते हैं और जो ड्राई कोकोनट होते हैं, जो नीचे गिरे होते हैं, उसे भी स्क्रैप में सेल किया जाता है। जनरेटर मशीन से लेके iron rods, M S, mild steel, stainless steel, drums, plastic barrels और अन्य स्क्रैप्स भी निकलते हैं। यहाँ तक कि मिट्टी भी बिकती है स्क्रैप इंडस्ट्री में। तो बस आपको आपकी आंखों को चौकन्ना रखना चाहिए और हर छोटे से छोटे मौके का लाभ उठाना चाहिए, हर छोटे से छोटे मौके पे चौका मारना चाहिए और कभी मौके को नहीं छोड़ना चाहिए। ये स्क्रैप इंडस्ट्री का गोल्डन रूल है। तो चलिए आज मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर ज़रूरत पड़ती है तो किस तरह आप छोटी छोटी गाड़ियाँ कब लोड करेंगे और कब छोटी गाड़ियों की स्क्रैप भरेंगे। तो चलिए मैं वो भी आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों, जैसे कि आप अपने वीडियो स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हम रेडियल टायर के स्क्रैप्स को लिफ्ट कर रहे हैं। रेडियल टायर्स के स्क्रैप, ये स्क्रैप अक्सर उन कंपनियों में निकलते हैं जो कंपनियां अपने ट्रक्स और बड़ी गाड़ियों का ख्याल रखती हैं, और ऐसे में जब टायर आउटडेटेड हो जाता है तो इन्हें स्क्रैप में बेच देती है। ऐसे ही छोटे से छोटे, बड़े से बड़े स्क्रैप आप ज़रूर लिफ्ट कीजिएगा, क्योंकि एम एस ट्रेडर का विश्वास है कि जब भी आप स्क्रैप के मुसलसल लोडिंग में काम करते रहें, जब भी आप अपने स्क्रैप की बिज़नेस की साइकिल चलाते रहेंगे, आप कभी भी लॉस में नहीं रहेंगे। स्क्रैप का कंसाइनमेंट बड़ा हो या छोटा हो, आपको काम करते रहना है, क्योंकि इससे आपके बिज़नेस की साइकिल चलती रहेगी और मार्केट में आप एक्टिव रहेंगे, और आपका इस क्षेत्र में एक्टिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखाएंगे कि रेडियल टायर के स्क्रैप के साथ साथ एच डी पी के जो कैन्स होते हैं, एच डी पी के जो बैरल्स होते हैं, उसे भी हम लिफ्ट करेंगे। और इमरजेंसी में जब कंपनी में ऑडिट आता है, बड़े-बड़े कंपनियों में जब ऑडिट आता है, तो ऐसे वक्त में न चाहते हुए भी हमें छोटे क्वांटिटी के स्क्रैप को भी लिफ्ट करना पड़ता है, तो उसकी भी आपको डूज एंड डोज बनाएंगे। तो ये वीडियो को आप अंत तक देखते रहें और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। एक बात का आप हमेशा ख्याल रखें कि अगर आप अपने कंपनी में या जिस कंपनी में आपका टेंडर है या जिस कंपनी से आप स्क्रैप लिफ्ट करते हैं, वहाँ पे एक पर्टिकुलर टाइप का स्क्रैप आप लिफ्ट करते हैं, तो आप सारे स्क्रैप को भी लिफ्ट करने की कोशिश करें, भले वो आपका ट्रेड रूट ना हो तो भी। इससे आपका फ़ायदा ये होगा कि कंपनी को वन पर्सन इन कॉन्टैक्ट की आदत लग जाएगी, वो किसी भी स्क्रैप विषय में आपको ही अप्रोच करेंगे। और दूसरी चीज़, अगर आपके पहचान में कोई व्यक्ति है जो उस प्रकार की स्क्रैप को लेता है तो उसे आप ट्रेड कर दें, इससे आपका कमीशन भी बनेगा और इससे आपकी मोनोपोली भी बनेगी। एक बार किसी कंपनी में आपकी मोनोपोली बन जाती है तो बाहर के दूसरे व्यक्ति का उस कंपनी में घुसना मुश्किल हो जाता है। इसी के लिए अपने ट्रेड रूट को, अपने बिजनेस को छोड़े ना और दूसरे बिजनेस जो अपने कंपनी से जुड़े हैं, जहाँ पे आपका टेंडर है, वहाँ पे किसी को घुसने देना। ये जानकारी मैं आपको इसके लिए दे रहा हूँ क्योंकि एम एस ट्रेडर के संस्थापक श्री हाजी आजम सैफुल्ला Khan Saheb का ये लक्ष्य है, ये गोल है कि अगर देश से बेरोज़गारी को है भगाना तो उद्योग को दिल से है अपनाना। और Khan Saheb को ये फील्ड में, स्क्रैप इंडस्ट्री में 25 साल हो गए। 25 साल पहले Khan Saheb को किसी ने जानकारी नहीं दी थी, किसी मार्गदर्शन नहीं दिया था और उन्हें आज इस मुकाम पे पहुंचने के लिए 25 साल लग गए। वो नहीं चाहते कि उन्हीं के देशवासी, उन्हीं के देश में रहने वाले भाई बहन को भी 25 साल लगे और उन्हें भी कष्ट उठाना पड़े। इसके लिए एम एस ट्रेडर फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की रज़ा के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट, बगैर किसी कंसल्टेंसी फ़ी के आपको स्क्रैप बिजनेस की जानकारी विस्तार में देती है। आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं अगर आप स्क्रैप इंडस्ट्री का बिजनेस सीखना चाहते हैं तो। और अगर आप व्यापारी हैं और हमारे साथ व्यापार करना चाहते हैं तो एम एस ट्रेडर्स के दरवाजे आपके लिए सदैव खुले हैं। कॉल करने से पहले आप अपने मोटिव को अक्सर क्लियर रखें कि आप किस विषय में हमें कॉल कर रहे हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बताएं, फिर आप किस डिस्ट्रिक्ट, किस राज्य यानी कि स्टेट से आप कॉल कर रहे हैं, और तीसरी जो बहुत ही क्रूशल इन्फॉर्मेशन रिक्वायर होगी फ़ोन पे वो ये कि आप किस संदर्भ में यानी कि किस मोटिव में आप कॉल कर रहे हैं। क्या आपको उद्योग सीखना है या फिर आपको जो है हमारे साथ व्यवहार करना है, ये जानकारी देना बहुत ज़रूरी है। अब जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, HDP के बैरल्स हमने लोड करवा दिए। अब इसके बाद हम लोड करने जा रहे हैं मिल्क पाउचेस। ये LDP के जो मिल्क पाउचेस होते हैं, दूध पिशवी होती है, ये देखिए बगैर ड्राई करें हम इसे बैग में भर के लिफ्ट कर रहे हैं और इसमें गीलापन, नमी के कारण हमें बहुत ज़्यादा जो है हमको वेट में फ़र्क बैठेगा और हमारा लॉस होगा। पर ये स्क्रैप हम इसके लिए इमरजेंसी में लिफ्ट करा रहे हैं क्योंकि अक्सर इन कंपनियों में ऑडिट होता है और इंटरनल ऑडिट या एक्सटर्नल ऑडिट होने के कारण यहाँ पे इन कंपनियों पे सवाल उठाया जा सकता है। इसी के लिए हम 24/7 सर्विस उपलब्ध करके देते हैं और हम जल्दी से जल्दी स्क्रैप यार्ड क्लियर करते हैं ताकि साफ सफाई में कोई अड़चन ना आए और कंपनी पे कोई ऑब्जेक्शन ना उठाए। इस तरह अपना कभी-कभी लॉस करके अगर आप स्क्रैप उठाते हो तो कंपनी आपको विश्वास में लेते हुए आपके साथ ही कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करती है। और अगर पचास से पचास पैसे से एक रुपये का डिफरेंस अगर मार्केट रेट में होता है तो भी कंपनी आपको स्क्रैप दे देती है। उसकी वजह यह है क्योंकि आप अपना लॉस करके इमरजेंसी में उनके स्क्रैप को लिफ्ट कराते हो। यही टेक्निक बिजनेस में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप सबको मैं एक गोल्डन रूल दूंगा इस वीडियो के माध्यम से कि अगर आप किसी कंपनी में टेंडर रखते हैं तो उस कंपनी में टेंडर लेते वक्त आप इस बात का ख्याल रखें कि कंपनी को आप ब्लैक एंड वाइट रिटर्न में ये बात लिख के दें कि हम 48 आवर्स के अंदर आपके स्क्रैप को लिफ्ट करेंगे। इससे आपकी पंक्चुअलिटी नज़र आएगी, इससे आपकी डेडिकेशन नज़र आएगी स्क्रैप बिजनेस को लेके, और कंपनी आपको ज़्यादा से ज़्यादा मौका देगी। अब आप देख पा रहे हैं किस तरह गीला स्क्रैप है, किस तरह बेगर सुखाए कीटाणु जंतु स्क्रैप में है। और अगर आप देखना चाहते हैं कि ये मिल्क पाउचेस को सुखा के किस तरह बिजनेस किया जाता है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। आपको आई बटन पे नज़र आ जाएगा कि दूध पिशवी को, मिल्क पाउचेस को सुखाना क्यों ज़रूरी है। और बेगर सुखाए हम ले रहे हैं, अगर इस पूरे स्क्रैप का वज़न अगर एक टन के करीब जाता है तो उसमें 300 किलो पानी और कचरा होगा, पर फिर भी हम ये स्क्रैप को लिफ्ट कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हम कई बार अगर मुनाफा कमाते हैं इस कंपनी के स्क्रैप के बिजनेस से तो एक आध बार हम लॉस भी झेल लेते हैं। उसकी वजह यह है क्योंकि एक बार मैं लॉस झेलूंगा पर पूरे साल मैं उस लॉस को कवर कर पाऊंगा। अब आपकी स्क्रीन के सामने आपको नज़र आ रहा होगा, देखिए इसी गाड़ी में हम स्क्रैप के साथ कचरा भी साफ कर दिए। ये मोनोपोली आपकी बनाने में मदद करती है, आपको इस तरह कचरा भी साफ करना है। और साथ ही साथ एम एस ट्रेडर के अध्यक्ष का मानना ये है, संस्थापक का मानना यह है कि आपके घर में भी अगर कोई स्क्रैप होता है तो उसे भी जो है आप इस स्क्रैप की गाड़ी में लिफ्ट करवा दें। छोटी तो छोटी गाड़ी से ही, पर आप मुसलसल अपनी रोलिंग करते रहें। आपकी स्क्रैप बिजनेस की साइकिल चलती रहेगी, मार्केट में आपका नाम रहेगा और आपकी आवक चालू रहेगी। तो इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए एम एस ट्रेडर के संस्थापक ने ये वीडियो बनाने पे जोर डाला और मैं आपका भाई MOHNISH ibn AZAM ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं। अगर आप हमारे साथ व्यापार करना चाहते हैं या आप उद्योग सीखना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। एम एस ट्रेडर सदैव आपके साथ है। मैं आपका भाई MOHNISH ibn AZAM आपसे गुजारिश करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट में अपने फीडबैक, अपने सवालों को शेयर करें। तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूं। अस्सलाम वालेकुम, Jai Hind, Jai Maharashtra.